हेलो एवरीवन, मैं हूं संदीप और आप देख रहे हैं डिफेक्टो classes. प्यारे बच्चों, प्रीवियस क्लास में हमने एक्सरसाइज 1.3 को कंप्लीट किया था। आज हम स्टार्ट करने जा रहे हैं एक्सरसाइज 1.4 के बेसिक कंसेप्ट। जो इसके बेसिक कंसेप्ट में आता है वो है रूल नंबर टू। इससे पहले हमने रूल नंबर वन पढ़ा था। अब जो रूल नंबर टू है वो क्या कहता है exact differential equation के लिए, if the equation m dx plus n dy equal to zero is not exact, अगर ये इक्वेशन exact ना हो, उसके बाद and is of the form of f of x y into y d x plus g of x y into x d y equal to zero. इस फॉर्म पे भी आपने फोकस करना है कि किस टाइप की फॉर्म है। एक फंक्शन है एफ एक्स वाई का इंटू में वाई डी एक्स, जी कोई अनदर फंक्शन है एक्स वाई में x into d y equal to zero, ये इस फॉर्म की होनी चाहिए। Then one over m x minus n y, ये क्या होगा, एक Inegrating Factor होगा providing m x minus n y equal to zero. अब ये Inegrating Factor कब होगा, जब इसकी value not equal to zero होगी। अगर इसकी वैल्यू जीरो है this means ये Inegrating Factor नहीं होगा। तो आइए देखते हैं इसका सोल्यूशन, इसकी जो डेरिवेशन है वो क्या होगी। हम सपोज कर लेते हैं, let the equation m d x plus n d y equal to zero. अब ये जो इक्वेशन है ये क्या है, exact नहीं है। उसके बाद हम क्या लिखेंगे, एज वी नो, इसको हम इक्वेशन नंबर वन सपोज कर लेते हैं। Equation one is not exact, ये हमें क्या गिवन है, ये exact नहीं है। उसके बाद हम क्या करेंगे, now we have to find we have to find an integrating factor. अब हमें क्या चाहिए, Inegrating Factor चाहिए फॉर दिस इक्वेशन या फिर फॉर दिस differential equation. अब Inegrating Factor क्या करता है, अगर हम इसको मल्टीप्लाई कर देते हैं तो उसको exact differential equation में चेंज कर लेता है। अब हमें इसको Inegrating Factor प्रूव करना है तो इसी को हम सपोज कर लेते हैं। Let one over m x minus n y is an integrating factor of equation first. हमने इसको क्या मान लिया, Inegrating Factor मान लिया इक्वेशन वन का। अब अगर ये Inegrating Factor है तो हम क्या लिखते हैं, मल्टीप्लाइंग इक्वेशन वन बाय, किससे मल्टीप्लाई करोगे, ये जो Inegrating Factor है m x minus n y both sides. तो इसको हम दोनों साइड क्या कर देते हैं, मल्टीप्लाई कर देते हैं। इसको हम मल्टीप्लाई करेंगे इक्वेशन फर्स्ट से तो m के डिवाइड में ये आएगा, m यहाँ से अपॉन वैल्यू क्या आएगी, m x minus n y d x plus n upon m x minus n y d y equal to क्या होगा, जीरो। अब हम इसको कंपेयर करते हैं, compare it with M d x plus N d y equal to zero, क्योंकि हमें एम और एन की वैल्यू चाहिए। अब यहाँ से अब m की वैल्यू कंप्लीट ये दिख रही है, n की वैल्यू कंप्लीट ये दिख रही है अभी। अब इससे हम एम एन की वैल्यू निकाल के इसको डिफ्रेंशिएट वगैरह कर सकते हैं, लेकिन अब एक तो तरीका ये है कि हम एम एन इनको लें, या फिर इसके अलावा एक तरीका और है हमारे पास, क्योंकि अब ये जो फॉर्म बनेगी हमें किस फॉर्म में लेके जानी है, इस वाली फॉर्म में इसको चेंज करना है अभी। अगर हम यहाँ से डायरेक्ट कर देते हैं तो ये वाली फॉर्म आपको समझ में नहीं आएगी कि ये वाली फॉर्म इसका यूज क्या था, ये लिखी क्यों है, तो हमें ये वाली फॉर्म बनानी पड़ेगी। तो इसकी जगह मैं क्या लिख सकता हूँ, या फिर ये लिखा जा सकता है, वो जो फॉर्म है y इंटू में एफ ऑफ एक्स वाई साथ में है डी एक्स प्लस उसके बाद है x इंटू में g of x y, g function x y का d y equal to zero. या तो ये फॉर्म यूज़ करो या फिर ये फॉर्म यूज़ करो, बात एक ही है, हमें इस फॉर्म के क्वेश्चन मिलेंगे भी, तो हम इसी से समझते हैं। अब यहाँ से ये क्या है m, ये क्या है n, इस तरीके से अगर हम इन दोनों को सेम वैल्यू से डिवाइड कर दे तब भी कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा। तो हम डिवाइड कर देते हैं x y upon f of x y minus, यहाँ लिखते हैं g of x y. Clear. इस फर्स्ट टर्म को भी अलग से डिवाइड कर दिया, सेकंड टर्म को भी, x y f of x y minus g of x y. Clear. अब देखिए डेनोमिनेटर सेम है, एलसीएम लेंगे, राइट साइड में क्या हो जाएगा जीरो, कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा, सेम एज इट इज है। अब ऐसा क्यों किया, ताकि हम इजीली प्रूव कर सकें। तो यहाँ से ये हो गया। उसके बाद अब नेक्स्ट स्टेप आते हैं, अब कंपेयर करते हैं इसको, कंपेयर इट विद, इसको अगर हम कंपेयर करें M d x plus N d y equal to zero से, वी गेट, अब हमें वैल्यू क्या मिलती है, जो m की वैल्यू होगी भी डी एक्स का कोफिशिएंट ये है सारा, यहाँ से y into f of x y upon x y into में f of x y minus g of x y, ये किसकी वैल्यू हुई m की, यहाँ y से y कैंसिल हो जाएगा। एंड जो n की वैल्यू होगी भी, n की वैल्यू यहाँ से dy का coefficient x into g of x y upon x y into f of x y minus g of x y. Clear. अब यहाँ x से x कैंसिल हो गया। उसके बाद m और n की वैल्यू आ चुकी है अभी। अब उसके बाद जो नेक्स्ट स्टेप रहता है, बोर्ड को अलग कर लेते हैं, डिवाइड कर लेते हैं। Now we have to prove We have to prove curl M upon curl y equal to curl N upon curl x. अब हमें ये प्रूव करना है भी curl M upon curl y equal to curl N upon curl x होगा। यही किसकी कंडीशन है, exact differential equation की। तो हमें m को डिफ्रेंशिएट करना है with respect to y treating x as constant, and n का हमने डेरिवेटिव करना है with respect to x treating y as constant. तो यहाँ से m की वैल्यू ले लेते हैं भी, तो हम वैल्यू निकालते हैं कर्ल, स्टार्टिंग में m को अलग से लिख लेते हैं। यहाँ m की वैल्यू आई थी यहाँ f of x y upon ये x था इंटू में, इंटू में f of x y minus g of x y. अब हमें इसको डिफ्रेंशिएट करना है तो यहाँ से हम वैल्यू निकालते हैं curl M upon curl y के। अब ये जो वन बाई एक्स है, हमने क्या बोला था, एक्स को हम एज ए कांस्टेंट इसको ट्रीट करेंगे, इसको तो हम अलग लिख लेते हैं भी कांस्टेंट है, इसके साथ ही जो फंक्शन इसका डेरिवेटिव कर देते हैं। तो यहाँ से वन बाई एक्स इसको तो हम बाहर ही रखते हैं, इसका डेरिवेटिव नहीं करते क्योंकि कांस्टेंट वैल्यू मल्टीप्लाई में एज इट इज रहेगी। इसमें you by we यानी कि कोसेंट रूल लगाते हैं। तो ये क्या कहते हैं, v का होल स्क्वायर, v का होल स्क्वायर करोगे तो f of x y minus g of x y complete का होल स्क्वायर, क्लियर। उसके बाद v as it is f of x y minus g of x y, ठीक है ना, ये हो गया। इनटू में u का डेरिवेटिव, अब f फंक्शन है x और y का, किसका है, x और y का, तो f का तो डेरिवेटिव क्या हुआ, f dash x y into में xy का डेरिवेटिव क्या होगा, f x क्या है कांस्टेंट और y का रिस्पेक्ट में हम क्या कर रहे हैं डेरिवेटिव, तो xy का with respect to y derivative क्या आएगा, x आएगा, क्योंकि y का डेरिवेटिव वन, x तो क्या है कांस्टेंट है। V as it is, u का डेरिवेटिव किया हमने माइनस, अब क्या करना है, जिसको एज इट इज लिया था उसका डेरिवेटिव और जिसका डेरिवेटिव किया था उसको एज इट इज, यानी कि f of x y as it is into में डेरिवेटिव ऑफ v, v का डेरिवेटिव, f फंक्शन है x और y का, तो डेरिवेटिव क्या होगा f dash x y into में एक्स वाई का डेरिवेटिव अभी मैंने क्या बताया था विद रिस्पेक्ट टू वाई क्या आएगा, एक्स वाई का डेरिवेटिव वन, अकेला क्या बचा x, minus g of x y का जी डैश एक्स वाई और इंटू में इसके साथ भी क्या आएगा एक्स आएगा भी। इस चीज़ को समझना। अब यहाँ से देखो ये दो टर्म है, फर्स्ट टर्म ये, सेकंड टर्म ये। फर्स्ट टर्म में भी एक्स मल्टीप्लाई में है, इन दोनों के साथ भी एक्स मल्टीप्लाई में। इस एक्स को मैं अगर यहाँ लिख दूँ, यहाँ इनके पीछे लगा लेते हैं भी, दोनों के मल्टीप्लाई में है, तो दोनों में से एक्स क्या आ रहा है कॉमन। अब दोनों में से एक्स कॉमन आएगा तो वो इस एक्स से क्या हो जाएगा कैंसिल, क्लियर। अब सिर्फ ये वैल्यू बचती है भी, तो इनके हम मल्टीप्लाई कर लेते हैं। एफ डैश एक्स वाई की multiply f dash x y की मल्टीप्लाई किसके साथ होगी, एफ ऑफ एक्स वाई के साथ, माइनस यहाँ से g of x y into f dash x y. Clear. उसके बाद ये माइनस में है तो minus f of x y into f dash x y, minus minus plus f of x y into g dash x y. Clear. और कंप्लीट के जो डिवाइड में था denominator as it is f of x y minus g of x y complete का होल स्क्वायर। अब यहाँ से देखिए एफ का derivative f of x y, derivative f of x y, एक पॉजिटिव है एक नेगेटिव है, दोनों टर्म क्या हुई, कैंसिल। तो यहाँ से वैल्यू आएगी, ये पॉजिटिव वाले को पहले लिख लेते हैं, f of x y into में जी का डेरिवेटिव माइनस यहाँ से g of x y into f dash x y upon f of x y minus g of x y complete का होल स्क्वायर भी। ये किसकी वैल्यू आ रही है, curl M upon curl y की, ये भी curl M upon curl y की वैल्यू आएगी। क्लियर। अब ये curl M upon curl y की वैल्यू आई, इस तरीके से हमने सोल्व किया। अब बोर्ड को रफ कर देते हैं, हमें किसकी वैल्यू चाहिए, curl N upon curl x की भी वैल्यू चाहिए। तो हम क्या करते हैं, बोर्ड रफ करने से पहले इस वैल्यू को यहाँ लिख लेते हैं अभी अलग से, अलग से इसको लिख लेते हैं कि curl M upon curl y की जो वैल्यू हमने निकाली है as it is f of x y into में जी का derivative minus g as it is f का derivative f of f dash x y upon f of x y minus g of x y complete का होल स्क्वायर। क्लियर। ये वैल्यू हमने अलग से लिख ली और अब इस कंप्लीट को क्या कर देते हैं, रफ कर देते हैं। अब हम अलग से इसी जगह पे क्या निकालेंगे, एन का डेरिवेटिव निकालेंगे भी। क्लियर। ये एम की वैल्यू थी, इसको भी रफ कर देते हैं। अब यहाँ एम की जगह पे हम क्या लिखते हैं, एन की वैल्यू लिखते हैं। जो एन था वो क्या था, g of x y upon y into f of x y minus g of x y. Clear. अब एन का डेरिवेटिव करना है with respect to x treating y as constant, तो यहाँ से curl N upon curl x, अब वन बाय वाई तो कॉन्स्टेंट है, बाहर ही रख लो इसको, तो इनमें कोसेंट रूल अप्लाई करेंगे तो v का whole square as it is f of x y minus g of x y complete का होल स्क्वायर, वही कोसेंट रूल। अब v as it is f of x y minus g of x y, क्लियर, ये हो गया, ब्रैकेट के अंदर क्लोज कर दिया। अब u का derivative g of x y का g dash x y into में एक्स वाई का derivative with respect to x करना है, x वेरिएबल है y कांस्टेंट, x का डेरिवेटिव वन तो साथ में क्या बचा y माइनस, अब u as it is g of x y, v का डेरिवेटिव करोगे एफ ऑफ एक्स वाई का derivative f dash x y into में x के रिस्पेक्ट में डेरिवेटिव कर रहे हैं, x वेरिएबल x का वन और साथ में क्या बचा y माइनस, ऐसे जी डैश एक्स वाई साथ में क्या बचेगा y। अब y दोनों के साथ मल्टीप्लाई में है ब्रैकेट में, इसको मैं अलग से यहाँ y लिख लेता हूँ, क्लियर, और ये ब्रैकेट कर देते हैं क्लोज। अब ये फर्स्ट टर्म है, इसमें भी y दिखाई दे रहा है, इसमें भी y दिखाई दे रहा है और यहाँ वन बाय वाई है, तो इन दोनों में से y कॉमन लोगे तो ये y से तो y क्या हो जाएगा, कैंसिल हो जाएगा। अब जो भी बचता है उसकी मल्टीप्लाई कर लेते हैं। मल्टीप्लाई करोगे जी डैश एक्स वाई की एफ ऑफ एक्स वाई के साथ, f of x y g dash x y, उसके बाद minus g of x y g dash x y, clear. उसके बाद यहाँ फिर minus g of x y और एफ डैश एक्स वाई की multiply, minus minus plus g of x y into में g dash x y, clear, upon में, अब इसके अपोन में वैल्यू क्या आएगी, ये as it is whole square f of x y minus g of x y complete का होल स्क्वायर। अब ये वैल्यू आ चुकी है। अब इसमें से देखिए दो टर्म कैंसिल होगी, जी जी का डेरिवेटिव जी फंक्शन और जी फंक्शन जी का डेरिवेटिव, ये वाली वैल्यू क्या है नेगेटिव है, ये वैल्यू क्या है पॉजिटिव, तो दोनों वैल्यू क्या हुई कैंसिल आउट होगी भी। उसके बाद अब जो बचता है उसको एज इट इज लिख लेते हैं। यहाँ से जो वैल्यू बचेगी वो क्या हुआ, f of x y, f of x y into g का डेरिवेटिव, उसके बाद minus g as it is f का डेरिवेटिव अपॉन we का whole square, f of x y g of x y complete का होल स्क्वायर। ये value I curl N upon curl x की। अब ध्यान से देखिए भी, ये curl N upon curl x है, ये जो वैल्यू अलग से मैंने लिखी थी ये थी curl M upon curl y की। क्या दोनों वैल्यू में कोई डिफरेंस दिख रहा है? एफ फंक्शन जी का डेरिवेटिव, एफ फंक्शन जी का derivative minus g function f का डेरिवेटिव एज इट इज और वी स्क्वायर तो दोनों में क्या है एज इट इज है। तो हमें यहाँ क्या मिला, here curl M upon curl y is equal to curl N upon curl x, hence The equation converts into, किसमें कन्वर्ट होगी भी, exact differential equation में। Clear? So one over M x minus N Y is the integrating factor of this equation. तो इसका मीनिंग क्या होगा, यही one over M x minus N Y इसका क्या होगा, Integrating Factor होगा। यही हमने प्रूव करना था अभी, तो ये है इसका सारा प्रूफ। बीच में मैंने रफ कर दिया था तो वीडियो रिवाइंड करके आप दोबारा से देख सकते हैं। उसका सिर्फ हमने रिजल्ट लिखा था, क्योंकि कई बार क्या होता है कि डेरिवेशन थोड़ी लेंथी चली जाती है, बोर्ड को बार बार साफ करना पड़ता है, एक बार में कंप्लीट नहीं आता, तो आप इन पॉइंट्स पे फोकस किया करें। तो इस तरीके से आप रूल नंबर सेकंड को कंप्लीट करेंगे, जो बेसिक कंसेप्ट के अंदर आता है एक्सरसाइज 1.4 के। एक्सरसाइज में बिल्कुल कुछ भी नहीं है, अगर ये आपको चीज़ें समझ में आ गई तो क्वेश्चन तो पाँच मिनट के अंदर सारे ही हो जाएंगे। तीन चार क्वेश्चन है, नेक्स्ट वीडियो में आपको एक्सरसाइज 1.4 करवाई जाएगी। तो आज की वीडियो में फिलहाल इतना ही, देखते रहिए Defacto classes.